You are welcome to my channel RKunduStudy. You are also welcome to my playlist Unseen Passage for class 1.
आज हम शेयर करेंगे class 1 के बच्चों के लिए हिंदी अनसीन पैसेज। class 1 में अगर बच्चों को बड़ा बड़ा अनसीन पैसेज दीजिएगा
तो उसको करने में
में दिक्कत होगा, इसलिए हम एक छोटा सा अनसीन पैसेज शेयर किए हैं प्रैक्टिस के लिए। ये पैसेज नंबर 1 है, और भी देंगे, थोड़ा बड़ा भी देंगे बाद में,
इसलिए इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए प्लीज़।
अब अनसीन पैसेज स्टार्ट करते हैं। एक कुत्ता मुख में रोटी का टुकड़ा लिए कहीं जा रहा था। बीच में पानी पड़ता था। पानी गहरा नहीं था। कुत्ता जब पानी में होकर चलने लगा तब उसे पानी में अपनी परछाई दिखाई पड़ी। अब क्वेश्चन आंसर। फर्स्ट क्वेश्चन, कुत्ता मुख में किसका टुकड़ा लेकर जा रहा था? क हड्डी का, ख लकड़ी का, ग रोटी का। इसका आंसर देखिए, एक कुत्ता मुख में रोटी का टुकड़ा लेके जा रहा था। ये क्वेश्चन नंबर 1 का आंसर है। तो आंसर होगा रोटी का टुकड़ा। नेक्स्ट, बीच में क्या पड़ता था? पानी, खाई, पर्वत। बीच में पानी पड़ता था, क्या पड़ता था? पानी। ये टू क्वेश्चन का आंसर। बीच, बीच में पानी पड़ता था। थर्ड क्वेश्चन क्या है? पानी में क्या दिखाई पड़ी? मछली, परछाई, सांप। कुत्ता जब पानी में होकर चलने लगा तब उसे पानी में क्या पर, क्या दिखाई दिए, दिखाई पड़ी? पानी में अपनी परछाई। तो ये थ्री क्वेश्चन का आंसर, पानी में परछाई दिखाई पड़ी।
क्वेश्चन पेपर में नहीं लिखना है, इसलिए आंसर आंसर शीट में कैसे लिखना है, ऐसे बच्चों को प्रैक्टिस करवाना है। लिखकर पूरा क्वेश्चन लिखकर फिर आंसर भी लिखना है, फिर उसको ऊपर टिक करना है जैसे क्वेश्चन में किए हैं ऐसे। फिर सेकंड क्वेश्चन ये आंसर है, फिर थर्ड क्वेश्चन का आंसर ये आंसर है, तो ऐसे करना है। Thank you for watching this video.